खबर मध्य प्रदेश के रीवा के रानी तालाब मंदिर से आ रही है, जहां इस वक्त भक्तों में खुशी की लहर देखी जा रही है। आपको बता दें, विगत दिनों कोरोना काल के चलते रीवा के रानी तालाब मंदिर में नवरात्रि के दिन रानी तालाब कालिका माता मंदिर में जल चढ़ाने के लिए मना कर दिया गया था, लेकिन अब मंदिर में जल चढ़ाने की अनुमति प्रशासन ने दे दी है, जिससे भक्तों में खुशी की लहर देखी जा रही है। इस खबर की जानकारी होने के बाद से देवी भक्तों में खुशी की लहर है। आपको बता दें कि कोविड आने के बाद से ही रोक लगी हुई थी। वहीं आज नवरात्रि पर्व के छठवें दिन काफी भीड़ दिखाई दी। रानी तालाब मंदिर के प्रधान पुजारी ने मीडिया को जानकारी देते हुए बताया, यह मंदिर काफी पुराना है और यहाँ भक्तों की काफी आस्था जुड़ी हुई है। यहाँ आने वाले सभी भक्तों की मनोकामनाएं पूरी होती हैं, लेकिन अब भक्तों को यहाँ प्रशासन ने जल चढ़ाने की अनुमति दे दी है। अब रोज सुबह यहाँ आने वाले भक्तगण माता रानी को जल चढ़ा सकते हैं। आइए हम आपको ले चलते हैं रीवा के रानी तालाब कालिका माता मंदिर में और दिखाते हैं कि भक्तों की इस मंदिर से क्या आस्था है और प्रधान पुजारी का इस मंदिर के बारे में क्या कहना है।
मेरा नाम श्रेया पटेल है।
कब से आप मंदिर आ रही हैं?
मैं अभी कुछ ही दिन हुआ है।
कैसा लग रहा है आपको?
अच्छा लगता है और यहाँ पॉजिटिव एनर्जी है तो इससे और अच्छा लगता है।
जल चढ़ाने मिल रहा है, पहले जल चढ़ाने नहीं मिलता था, अब जल चढ़ाने आप लोगों को मिल रहा है।
अब जल चढ़ाने को भी मिल रहा है तो उससे सही रहता है।
नाम है आपका?
जी, मेरा नाम स्मृति सिंह बघेल है।
इस मंदिर में कब से आ रही हैं आप?
जी, काफ़ी सालों से आ रहे हैं इस मंदिर में और बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ आके और शांति मिलती है, हर मनोकामना भी पूर्ण हो रही है। और अब तो सबसे खुशी की बात ये है कि यहाँ जल चढ़ाने को मिल रहा है हमको।
कोरोना की वजह से बंद था,
और हाँ, कोरोना की वजह से बंद था और बहुत अच्छा लगता है यहाँ आके, शांति मिलती है, बहुत बढ़िया है यानी।
काफ़ी सालों से आप आ रही हैं।
जी हाँ, काफ़ी सालों से आ रहे हैं, प्रसिद्ध मंदिर है।
क्या नाम है? व्रत वगैरह भी रहती है माँ की?
हाँ, 9 दिन का व्रत रहते हैं, लेकिन अभी तो नहीं है, अभी तो शुरू और आखिरी का ही रहते हैं।
पूरे परिवार आता है?
जी हाँ, पूरा परिवार ही आता है हमारा।
शुक्लां ब्रह्म विचार पद्मा माड्यां जगत व्याक्तने वीणा पुस्तक धारिणीं भैराम जाड्यापहाम। ये रजवाड़ों का जमाने का मंदिर है, लगभग 450 वर्ष पुराना है। यहाँ के हम प्रधान पुजारी, हमारी पीढ़ी दर पीढ़ी माँ की सेवा आज 8वीं पीढ़ी सेवा करते हुए चली आ रही है। यहाँ रानी तालाब के नाम से विख्यात है। ये रानी तालाब नाम विख्यात क्या हुआ, क्यों हुआ, इसका कारण है। रक्षाबंधन का दिन था, लमाना उस ज़माने के लोग थे, व्यापारी हुआ करते थे। तो लमानों ने महारानी साहब के हाथ में अपना साड़ी का पल्लू फाड़ करके राखी बांधा और जो लमाना थे वो भी जोधपुर के थे, तो उन्हें बहन भाई का रिश्ता माना गया था। तो उन्होंने कहा कि आप हमारे कलाई में राखी बांध दीजिए और इसी से इसका नाम पड़ जाएगा रानी तालाब। यहाँ साल में 2 बार नवरात्र लगता है, कुमार और चैत। इनमें 16 श्रृंगार माई का स्वर्ण का होता है, जो अष्टमी और नवमी को बृहद श्रृंगार होता है, जिसे देखने के लिए बहुत दूर दूर से लोग आते हैं, क्योंकि वो 2 दिन का सौभाग्य लोगों को प्राप्त होता है। बाकी दिन चांदी का श्रृंगार भाई भगवती का होता है, स्वर्ण चांदी मिलाकर। लेकिन अष्टमी नवमी का टोटल सोना पन्ना हीरा जवाहरात का श्रृंगार होता है माई का। और यहाँ जो आस्था का केंद्र बना हुआ है, तो आपके मन में जो कल्पना उठती है भगवती उसको तुरंत भाग जाती है। तो कहते हैं जो जा पर कृपा राम की होई तापर कृपा करें सब कोई। जिनके ऊपर छत्र छाया माँ जगदम्बा की होती है वो सब भक्त जो है उनके आवाज़ उनके भाषाओं को समझ जाते हैं।
अभी विगत दिनों
देखिए, कोरोना काल के बाद जो है आज तक, कल आपके जो है पंचमी थी, हमने देखा कि 0 पॉइंट लोगों के आस्था केंद्र हो गया था। लोगों को ये लगा कि भाई हमको केवल बिगर नहाए भी अंदर जाने के लिए परमिशन है, तो नहा के पहले लोगों की श्रद्धा थी जाएंगे माँ के चरणों को धोएंगे, उनका चरणामृत लेंगे, तो जब नहाए के जाए तो भगवती उनको स्वीकार करेगी। ठीक, अब पुजारी भर को आदेश हुआ कि पुजारी भर स्नान कराएंगे, भक्त लोग स्नान नहीं कराएंगे। उनके मन में थोड़ा सा विक्षोभ काफ़ी प्राप्त था। फिर इसके बाद जो लोग थे वो कुछ लोग तो ये बोलते बहुत अच्छा पंडित जी, कुछ लोग बोलते भाई पंडित जी गड़बड़ हो गया, अब स्नान होना चाहिए। तो हमने कहा भाई सब कोई की इच्छा जब यही है तो भाई सब कोई चलो भाई शासन से मांग करते हैं और मांग करके पुरानी प्रथा को पुनः चालू करते हैं। जो हमारी नई परंपरा है तो पुरानी परंपरा में हम फिर चले जाते हैं। तो फिर माननीय श्रीमान जी के द्वारा जो है कलेक्टर द्वारा पुनः आदेशित हुआ कि भाई पूर्व के अनुसार पुनः व्यवस्था चालू की जाए। तो जैसे लोगों में हमने यहाँ मैसेज दिया तैसे इतना उत्साह लोगों के अंदर पैदा हुआ भाई साहब कि मैं क्या बताऊं। रात से लोग बाग मोबाइल में मैसेज भेजना शुरू कर दिया, अखबार मीडिया वाले आना शुरू हो गए, पंडित जी थोड़ा मैसेज दीजिए, थोड़ा मैसेज दीजिए, ऐसे भाव लोगों के अंदर आए।
आप अपना नाम बता दीजिए।